Hello, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम Python का एक और method और function कवर करेंगे जो है zfill। Zfill function क्या करता है, जब भी आप किसी स्ट्रिंग पे अगर आपको ज़ीरो पैड करने हैं स्ट्रिंग के अंदर, तो उस केस में हम क्या यूज़ करते हैं, zfill का यूज़ करते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे क्या किया हुआ, एक वेरिएबल बनाया, एक वेरिएबल है हमारे पास टेक्स्ट वन नेम से, उसके अंदर हमने ये स्ट्रिंग ऐड की हुई है Python बाय Tech Sharmit। अब हम लाइन नंबर 12 पे क्या कर रहे हैं, प्रिंट function के अंदर हम इस function का यूज़ कर रहे हैं जो है zfill। तो हमने लिखा text one dot zfill। तो जो भी method आप यूज़ कर रहे हो उसको इस तरह से लिखोगे text one dot zfill। उसके पेरेंथेसिस में हमारे को लेंथ पास करना होता है। तो हम लेंथ किस तरह से पास कर रहे हैं, एक तो हम जो एक्चुअल स्ट्रिंग लेंथ है वो पास कर रहे हैं, तो लेंथ function का यहाँ यूज़ किया। तो ये क्या करेगा, जो एक्चुअल लेंथ है उसको कैलकुलेट करेगा, प्लस उसमें हम 10 कर रहे हैं। 10 इसलिए क्योंकि जो भी ज़ीरो ऐड होंगे लेफ्ट हैंड साइड पे वो 10 स्पेसेस उसके लिए हमने ऐड किया। तो अब इसको हम सेव करते हैं और कंट्रोल शिफ्ट टिल्ड प्रेस करके टर्मिनल ओपन करेंगे और फिर इसको वहाँ पे रन करके देखते हैं। तो मैंने किया Python और मेरे जो प्रोग्राम का नेम है वो है सेशन 10, तो मैंने यहाँ पे डाला सेशन टेन डॉट पाई। जैसे ही आप इंटर हिट करोगे तो आपको दिखेगा कि स्ट्रिंग ये थी हमारी एक्चुअल, और इसके बाद में इसने यहाँ पे ज़ीरो को पैड करा है, ज़ीरो को फिल किया है। तो इसीलिए इसको zfill बोला जाता है क्योंकि ये स्ट्रिंग के अंदर ज़ीरो को फिल करता है, zfill। ठीक है, तो ये एक function आप तब यूज़ कर सकते हो जब भी आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है कि अगर आपके पास कोई number as, as a string आप रिसीव कर रहे हो और उसके लेफ्ट हैंड साइड पे आपको ज़ीरो ऐड करने हैं, तो उस केस में हम ये zfill function का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इस सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.